हाई गाईज कैसे है आप तो गाईज आज का हमारा टॉपिक है हाउ तू जेल ब्रेक आईउस 14.7 14.7.1 जो भी लेटस्ट वर्जन आएगा एपल का उनुक इसकी जेल ब्रेक की वीडियो मैं इसे लिए लेट बना रहा हूँ क्योंकि ये जेल ब्रेक है तो काफी टाइम से बट इसके लिए आपके पास मैक बुक का होना जरूरी है विदाउट मैक बुक ये जेल ब्रेक नहीं हो सकती और दूसरी बात ये जो जेल ब्रेक कंपैटेबल है आईफोन 6 से लेकर आईफोन 10 तक कंपैटेबल है क्योंकि ये jailbreak hardware exploit वे बर्क करती है ना कि software बे मैं फिर से का रहा हूँ ये jailbreak iPhone 6 से लेकर iPhone 10 तक ही compatible है और ये होती Macbook से ही है कई आपको YouTuber एक आपको pen drive से भी करके दिखा सकते हैं जिसको वो कहते हैं पि ये computer की help से भी window की help से भी हो सकती है बट अगर आप वो method यूज़ करते हैं तो उसमें देखा गया कई बार data corrupt हो जाता है तो मैं आपको guide नहीं करूंगा मैं आपको जो method है proper मैं वो ही बताऊँगा आप देख सकते हैं मेरे पास से system iPhone 6 है और जिसका software version है iOS 14.7 तो चलिए देर की बिना वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूँ आप अपना phone भी कैसे jailbreak कर सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपने क्या करना है आप सफारी ब्राउजर में गए वहाँ पर जाने के बाद आपने ये search करना है check rain jailbreak वहाँ पर जाके आपने type कर देना है गूगल पर ये देखिए जैसे type करेंगे ये search में नीचे सबसे पहले लिखा आजाएगा ये देखिए check rain आपने इस पर click कर देना है जैसे ही आप click करेंगे ये ऐसे window बनी हुए आजाएगी ये देखिए अब आपने क्या करना है इसको maximize कर लिया यहाँ पर ये option आ रहा है get the beta now ये देखिए ये आपने यहाँ पर click कर देना है जैसे click करेंगे यहाँ पर ये आगया download for macOS क्योंकि मैं फिर से कह रहे हैं ये mac के लिए बनी है window पर अभी compatible नहीं है ये mac से ही उती है हमेशा अब ये देखिए इस पर आप click कर देंगे ये देखिए आपर ये download होने लग दिया ओपर corner पर download हो जुका है जैसी मैं इस पर click करूँगा ये search bar में गए हम ये देखिए ये download हो जुका है हमारा अब अपने क्या करना है इस पर double click करना है ये file extracting हो रही है अब ये देखिए ये desktop पे भी sky icon आचुका है अब ये आपने check ring के logo को ये applications के folder पे shift कर देना है ये देखिए अब ये file extracting होगी और ये application लोगों में चला जाएगा ये देखिए यहाँ पर आ चुका है अब आपने इस पर double click करना है ये देखिए नीचे tray में भी आ जाएगा ये अब ये आपन का option मांगा आप ये देखिए ये आपका check ring tool open हो जोटा है अब आपने क्या करने है फोन आपका macbook के साथ connect होना चाहिए और यहाँ पर ये देखिए मैं आपको फिर से दिखा दूँ 6S phone है मेरे पास और इसका software version है 14.7 ये देखिए और यहाँ पर भी ये mention आ रहा है लिखा हुगा special sorry आइफोन 6S is sported बट iOS 14.7 is note sported version लिखा रहा है 12.0 से लेकर 14.5.1 बट आपको डरने की जुरुत नहीं है ये जो jailbreak है ये hardware exploit में based करती है ना कि software exploit भी और ये होती MacBook के साथ ही है और इसमें phone compatible है iPhone 6S से लेकर iPhone 10 मैं आपको एक और बात बता दूँ जो भी iPhone का latest software आता रहेगा अभी जैसे latest 14.7 चल रहा है आगे 14.8 भी आता है तो भी ये jailbreak होगी क्योंकि ये hardware exploit में बहुत करती है और ये होगी Mac से ही कुछ YouTuber आपको एक pen drive से भी jailbreak करके दिखा देंगे इसकी जिसको raven करते है बट वो valid नहीं है क्योंकि उसमें दिखा गया जब भी jailbreak करता है तो out of 10 में से 4 device ऐसे हैं जिसका data lost हो जाता है और वो corrupt हो जाते हैं तो मैं आपको best method यहीं बताऊँगा जो Mac book से compatible है अब आपने क्या करना है ये जैसे लिखा हुआ RIS पे version note supported कोई ऐसी बात नहीं है यहाँ पर देखिए start का option में नहीं आपर ये highlight is fine क्योंकि इसका ये version अभी unsported दिखा रहा है अब आपने क्या करना है ये option का column लिखरया आपने यहाँ पर click किया अब यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है allow untested device अब ये देखिया आपने untested device पर click कर देना है और यहाँ पर एक और column है वर्बोस बोंट यहाँ पर भी आपने click कर देना और यह यहां पर एक और कॉलम है skip A11 BPR jack यह उस phone के लिए अगर आपके पास 8 है 8 plus है यह iPhone X है तो अगर आपका version 14.5.1 से उपर है तो आपको यह tick mark करना पड़ेगा और otherwise जबुरत नहीं है मैं फिर से कहरो हम अगर आपके पास iPhone 8 है 8 plus और iPhone X है जो latest version पे है 14.7.1 ही क्यों नहीं तो आपको उस के लिए यहां पर tick mark करना पड़ेगा अधरवाई ज़रोत नहीं है अब हम back आगे अब हम start का button प्रेस करेंगे अब इसके लिए आपको अपना phone यहां पर यह सिधा जब हम करेंगे this device is running iOS version which are not confirmed work build for checker and device may fail boot or become unstable अब यहां पर लिखा हुआ है continue at on risk दोस्तों यह तो आपको ही पता है jailbreak जो होती है यह आप अमेशा अपने risk पे करती है अगर कुछ fault आ जाकता है तो dwell पर अमेशा कहते हैं यह उनके कारण नहीं है do jailbreak your own risk तो यह आपको यह भी यह बता रहा है अब अगर आप आईए आपकी option है आप jailbreak करना चाहते हैं यह नहीं तो मैं तो वैसे इतनी time से करना हूँ मैंने तो आज तक देखा नहीं कि मेरा कभी phone ऐसे fail हुआ हो यह boot loop में फसा हो मैं आपको वही बताऊंगा जो method रहेगा अब आपने इसको ok कर देना है ok करने के बाद अब यहां पर यह लिखा हुआ क्या the device needs to be put into defu mode अब defu mode में कैसे करना है आपने यह side का power button दबाना है और यह volume button दबाना यह home button प्रेस करके रखना है जब तक आपके phone पे apple का logo नहीं आ जाता और जब आपका phone apple का logo आ जाएगा तब आपने यह power button छोड़ देना और home button फिर भी प्रेस करके रखना है अब मैं दिखाता हूँ आपको यह dfu mode कैसे होगा यह देखिए मैंने side से power button प्रेस करके रखना है और home button यह देखिए अब जैसे यह apple का logo आ जाएगा मैं इसका power button छोड़ दूँगा और home button प्रेस कर रखना यह देखिए एपल का logo आ गया है अब यह देखिए यह dfu mode है जिसे हम recovery mode कहते है यह देखिए अब आपने क्या करना है start में गए यह देखिए यह फिर से हमें यह option दे रहा है click start button press and hold side button together four seconds के लिए फिर release the यह देखिए आपको फिर से दिखा दूँ मैं clear देखिए यह option आ चुकी है click start की जब आपका phone dfv mode में चला जाएगा press and hold the side button and home button release the side button but keep holding the home button आपको clear हो चुका होगा अब मैं जैसी start button करूँगा यह देखिए अब यह उसके बाद कह रहा है press and hold the side button अब यह देखिए मैंने release कर दिया है side button अब मैंने home button press करके रिखा हो रहा है कि यह देखिए कि बूटिंग हो रहा है कि यह देखिए चेक क्रेंज जीलब्रीक हो रही है कि यह जीलब्रीक जब डन हो जाएगी तुहां पर भी डन लिखा हुआ जाएगा यह देखिए यहां पर लिखा गया आल डन अब मैं open करूंगा कि यह देखिए है कि यह देखिए है कि यह देखिए चेक क्रेंज का लोगो बनावा जुका है अब चाहिए इसको आप कंप्यूटर से उतार भी देए आपकी option है अगर उतारना चाहें आप उतार सकते हैं अब हमने क्या करना है यह चेक क्रेंज पर क्लिक किया यह देखिए यह यहां पर option कह रहा है हमें install cdia अब यह देखिए मैं फिर से दिखा रिखा रहता हूं अभी cdia का icon नहीं है बाहर को भी यह देखिए चेक क्रेंज पर गये cdia पर गया install cdia कर दिया अब यह देखिए यह दाउनलोड हो रही है पीछे से इसकी cdia की अब जैसे यह आपका phone jailbreak होगा बाहर cdia का icon आ जाएगा और फिर आप जो चाहे मर्जित वीक इसमें डाउनलोड कर सकते हैं cdia आ चुका है अब जैसे में open करूगा यह phone आपका jailbreak हो चुका है version मैं फिर से आपको confirm कर दूं 14.7 iPhone 6s देख सकते हैं अब आप जो चाहे मर्जित वीक इसमें डाउनलोड कर सकते हैं जैसा कि आप मेरी पुरानी वीडियो देख सकते हैं मैं link description में दे दूंगा आप जो मर्जित वीक इसमें डाउनलोड कर सकते हैं तो I hope guys आज का आपको मेरा tutorial पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को like और subscribe करना मत करना अभी के लिए इतना ही धन्यवाद